मंगला जीनी के किनारे आबाद, मुन्तिजिम जदीद और दिलकस शहर मीरपूर अजाज जमो कश्मीर के चन्द मारूफ तरीन सियाहती, सकाफती, तिजारती और मौाशी मराकस में से एक है एक हजार दस मुरबा किलो मीटर पर फैला मीरपूर, तीन तहसीलों, मीरपूर, डड़ियाल और इस नामगर पर मुश्तमिल है यहां के लोग इंतहाई चफाकश, मिलनसार, महमान अवाज और जिन्दा दिल है यहां के बेश्टर लोग, बैरूने मुमालिक, खसुसन बरतानिया में मुखीम हैं जो खतीर जरे मुबादला पाकिस्तान बिजवा कर पाकिस्तानी मईशत को इस तहकाम बख्षने में बुनियादी किर्दार अधा करते हैं इसी निस्पत से मीरपूर को मिनी इंग्लेंड भी कहा जाता है मीरपूर का पुराना शहर मंगला डैम में आने के बाइस मीरपूर के रहाइशियों को पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और दुनिया के मुख्तलिफ मुमालिक में हिजरत करना पड़ी इस हिजरत की बहुत सी तल्ख यादे आज तक लोगों के सीनों में जिन्दा है इस शहर को 1640 में गखर कबीले के मारूफ सूफी बुसुर्ग हजरत मीरा नवाब शागाजी ने अबाद किया मंगला डैम में पानी की सता कम होने पर आज भी आपका मजार और पुराने शहर की बाकिया देखने का मौका मिल जाता है मीरपूर अजाद जमो कश्मीर की वज़ाए शोहरत का अहम हवाला मंगला डैम है जो पाकिस्तान का दूसरा और दुनिया का साथवा बड़ा डैम है 1302 फुट तवील और 482 फुट बुलन ये डैम 8.8 मिलियन एकर पानी जखीरा करने की सलायत रखता है जिसे 23 नवेंबर 1967 को तामीर किया गया था इसी डैम से मुतसिल मंगला जील सयाहों के लिए तिलिसमाती जास्वियत की हामिल है इस जील के किनारे सयाह, कश्तिरानी, सेरो तफ्री और ताजा मचली के जाइकों से लुद्प प्ठाते हैं मंगला जील की सबसे उंठी पहाड़ी पर पोरस बादशा की बेटी मंगला देवी से मनसूव मंगला फोर्ट तारीखी एहमियत का हामिल और काबिले दीद है द्रियाए जेहलम और पोंच के किनारे पहाड़ी चोटी पर तिफाए नुकता नजर से तामीर किया गया कला राम कोट अपने मनफरे तरस तामीर और अतराफ के नजारों के बाइस सयाहों के लिए एक और काबिले दीद मकाम है डैम की मौजूदगी के बाइस इस कला को देखने के लिए सयाहों को कश्टी के जरीए कला तक पहुँचाया जाता है मीरपूर के मकामी अफराद पंजाबी, पोठोहारी, पहाडी, गोज्री और कश्मीरी जबाने बोलते हैं कश्मीरी खानों में गुश्टाबा, रिस्ता, लोबिया, कश्मीरी कबाब और बेश्युमार लजीज खाने इस शहर की खास पहचान हैं शहर के वस्त में वाके काहिद आजम क्रिकेट स्टेडियम खेलों का अहम तरीन मरकस है जिसमें 16,000 से जाए तमाशाईयों की कुझाईश है PCB के तहट यहां खेलों के कई मुकाबले मुनकित किये जाते हैं जबकि गुजिश्टा चन्द सालों से कश्मीर प्रीमियर लीक का इनिकाद भी इसी स्टेडियम में किया जा रहा है अलाकाई सकाफ्ती और माशारती सरगर्मियों को उजागर करने के लिए शहर में एक आलीशान म्यूजियम भी काइम किया गया है जबकि तफ्रीही सरगर्मियों के लिए आस्वा भुटो पार्क और जड़ी कस पार्क अहम तरीन तफ्रीग आहें हैं तारीम और सेहत की सहूलियात के हवाले से भी ये शहर आलमी मयार के इदारों का हामिल है जिन में बेनजीर भुटो मेडिकल कॉलेज और मीरपूर यूनिवरस्टी आफ साइन्स एंड टेकनॉलिजी की खिदमात मुल्की सदा पर सराही जाती हैं जदी तरीन मौसलाती सहूलियात की फरहमी के लिए Special Communication Organization SCO ने मीरपूर और अजाद जमो कश्मीर के दूर दरास इलाकों में फाइबर आप्टिक्स बिछा कर तालीम, सहत, तिजारत और मरिशत की जदी तरीन सहूलियात की फरहमी में आहमकिरदार अदा किया है मीरपूर आजाद जमो कश्मीर का शुमार तारिखी शहरों में होता है जिसकी स्याहती और सकाफती एहमियत इसे आजाद जमो कश्मीर के सबसे एहम शहर का दरजा दिलवाती है अजाद जमो कश्मीर के पुर्फिजा महौल, दिलकश मकामार और तारीखी अहमियत के तनाजर में देखा जाए तो मीरपूर अजाद जमो कश्मीर के माथे का जुमर है जिसकी शानदार तारीख, सियाहती मकामार, दिल फरेब हुसन और जिंदा दिल मकीन इसकी पहचान है